सिर्फ कच्चे दूध को हम कैसे अपने चेहरे पे लगाएँ जिससे हमारा चेहरा दूध की तरह गोरा बने, साफ बने, चेहरे के काले दाग धब्बे खत्म हो, चेहरे पे अगर झाइयाँ आने लगी हैं तो वो खत्म हो, साथ साथ अगर आपकी स्किन लूज होने लगी है, चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ने लगी है वो भी उम्र से पहले, तो वो भी ठीक हो जाए, चेहरे पे बहुत अच्छा कसाव आए, एक अलग ही निखार आए और आपके फेस की ग्लो ग्लो की तो आप बात ही छोड़िए, ऐसा आपके चेहरे पे ग्लो आएगा कि बस क्या कहना। ओके, ज़रूर ट्राई करना है। और सिर्फ दूध से आप कैसे अपने चेहरे पे क्लिनजिंग कर सकते हैं, क्योंकि बहुत से ऐसे कमेंट आ रहे थे कि दीदी दूध तो सभी के घर में होता है, दूध से हम दूध को हम कैसे किस चीज़ के साथ यूज़ करें जिससे कि हमारी स्किन और ज़्यादा निखरे और ज़्यादा हमारी स्किन का रंग साफ हो। तो आज का ये जो घरेलू नुस्खा मैं आपको बताने वाली हूँ ये ज़रूर सेम तरीके से अप्लाई कर लेना। और जैसे कि अभी मौसम भी बदल रहा है, धीरे धीरे गर्मियाँ जा रही हैं, धीरे धीरे ठंडा मौसम आएगा और थोड़ा बहुत तो बदलाव होना चेंज हो गया है, बहुत ज़्यादा नहीं है लेकिन हल्का हुआ है। इसी टाइम से ही हल्के बदलाव के साथ साथ ही अगर हम अपनी स्किन केयर भी चेंज करके अपनी जो जो स्किन पे लगाने की चीज़ें हैं उनको चेंज करके मौसम के अकॉर्डिंग लगाएँगे तो पता है उससे क्या होगा, उससे आपके चेहरे पे जब सर्दी बहुत ज़्यादा आएँगी तो आपके फेस उतना ज़्यादा ख़राब नहीं होगा जितना कि आपका पिछली सर्दियों में हुआ होगा जब आपने कुछ भी नहीं किया। तो मेरे कहने से ये वाली रेमेडी यूज़ कर लेना, हफ्ते में दो बारी तीन बारी जितनी बार आपको वक्त लगे, आपका चेहरा फटेगा नहीं, स्किन आपकी ड्राई नहीं होगी, चेहरे के काले दाग धब्बे मिटेंगे, चेहरे का रंग गोरा बनेगा, चेहरे पे अलग ही चमक आएगी, बिल्कुल देखने लायक आपका फेस होगा। याद रखना, बहुत ही ज़्यादा लाभदायक रेमेडी है और मेरी पर्सनल बहुत ज़्यादा फेवरेट है और बहुत ही ज़्यादा आपकी स्किन के लिए अच्छी रहने वाली है। तो जो वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताती हूँ कैसे आपको कच्चा दूध इस्तेमाल करना है आपके चेहरे के रंग को दूध की तरह निखारने के लिए और बिना दाग धब्बे वाला चेहरा पाने के लिए। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, जब भी हम फेस पे कुछ भी अप्लाई करें आपको सबसे पहले अपना चेहरा साफ कर लेना है, धो लेना है, आप फेस वॉश कर लेना है। मैं यहाँ पे आपके सामने ही आपको पानी और रुमाल की सहायता से अपना फेस जो है क्लीन करके दिखा दूँगी। और फेस का जो थोड़ा बहुत मेकअप है वो या फिर किचन में काम करते हैं ऑयल जम जाता है, सारा धूल मैल गंदगी निकाल के फेस को क्लीन करके उसके बाद ही आपने अपने फेस पे कुछ भी लगाना है। ठीक हुआ, तो ये मैंने यहाँ पे स्किन को कर लिया क्लीन। अब सबसे पहले आपको करना क्या है, क्योंकि दूध हमारा मेन इंग्रेडिएंट है तो सबसे पहले हम कच्चा दूध ही इस्तेमाल करेंगे। दो तीन स्टेप होंगे, सेम तरीके से फॉलो कर लेना, आप खुद भी अपने चेहरे को पहचान नहीं पाएंगे। मैं आपको गारंटी दे रही हूँ, विश्वास करिए, अगर आपने ये मेरी जो रेमेडी है ना इस साल यूज़ करी जो है ठंडे मौसम में, तो जितनी भी सर्दियाँ आपकी गई है ना उन सारी सर्दियों से अब की सर्दी आपका चेहरा सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अभी से इसको स्टार्ट कर देना ताकि आपकी स्किन और ज़्यादा निखरे। बहुत ज़्यादा ख़राब होने के बाद फिर आप उस पर कोई ट्रीटमेंट लें, इससे अच्छा है कि अभी से स्टार्ट करें ताकि आपकी स्किन अच्छी बने। ठीक है, तो जी सबसे पहले हमने लेना है कच्चा दूध, क्योंकि दूध हमारा मेन इंग्रेडिएंट यहाँ पे रहेगा। अब आपने कच्चा दूध क्यों क्यों लेना है, आपने गर्म दूध क्यों नहीं लेना है? क्योंकि जब हम दूध को उबालते हैं उसके जो ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स होते हैं, उसके जो गुण होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं कच्चे दूध में जो कि मौजूद होते हैं। तो कच्चा दूध मतलब जो दूध उबला हुआ ना हो, जो दूध ठंडा हो, ठंडा मतलब ये नहीं कि गर्म करके फिर ठंडा किया हो, जो बिल्कुल बिना उबाला हुआ कच्चा दूध हो, रॉ मिल्क, वो आपको लेना है। अब एक कॉटन बॉल लेना है। सबसे पहले फेस पे आपको एज आ क्लेंजर जो है दूध लगा लेना है इस तरह से। और ये रेमेडी मैं बहुत ही ज़्यादा ट्राई करती हूँ। मैंने शादी से पहले भी बहुत बहुत यूज़ किया है इसको। जब भी मौसम बदलता था, सर्दियाँ आनी स्टार्ट होती थी, स्किन अगर ड्राई होने लगती थी, मैं इसको यूज़ करती थी, बिल्कुल फेस क्लीन हो जाता था। और जो बहुत ट्रैवल करते हैं उनके फे, फेस में ना एक अलग ही धूल की लेयर सी जम जाती है, टैनिंग सी पड़ जाती है, ये उसको ख़त्म करता है, स्किन को आपकी अच्छा बनाता है। तो थोड़ा दूध और वापस से लेना है आपको, ऐसे करना है कच्चे दूध से मसाज। और अगर आप इसको पहली बार कर रहे हो और आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो रखी है तो आपने ये मसाज कम से कम 15 से 20 मिनट करना है। लेकिन अगर आप करते रहते हैं, आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा डेड स्किन नहीं है, तो आप 10 मिनट कर लेना, आठ दस मिनट ठीक है, लेकिन अच्छे से करना है। और जो आप ये दूध यूज़ करेंगे ना मसाज करते टाइम, आप वाइट दूध लगा रहे हैं, मसाज करते करते इसका कलर ब्राउन ब्राउन होने लगेगा, क्योंकि आपके चेहरे की डेड स्किन मैल को ये बिल्कुल निकाल देगा। जो भी आपके चेहरे पे आपने बहुत फेस देखे होंगे, यहाँ से साफ होते हैं, यहाँ से सांवले पड़े होते हैं। रीज़न पता क्या होता है? रीज़न ये होता है डेड स्किन चढ़ जाती है, मैल यहाँ पे जम जम के, सामने का तो फिर भी साफ रह जाता है। आप फेस धोते हैं तो ज़्यादा आगे फोकस करते हैं, पीछे जम जम के जम जम के यहाँ पे एक मैली परत सी पड़ जाती है, ब्लैक सी, उसको भी रिमूव करेगा। और मैं आपको सिर्फ अपने फेस पे बता रही हूँ, आप इसको अपनी गर्दन पे, हाथों पे कहीं भी अप्लाई कर सकते हैं। और आप अपने फेस के साथ गर्दन पे तो बिल्कुल यूज़ करना, वरना फेस आपका साफ होता चले जाएगा, गर्दन आपकी काली पड़ती जाएगी, जो कि अच्छा नहीं लगेगा। अभी मैं वीडियो बना रही हूँ तो आपको सिर्फ फेस पे बता रही हूँ, बाद में मैं गर्दन पे भी कर लेती हूँ, ठीक है। तो जो है आपको ऐसे दूध से अच्छे से करना है, पंद्रह मिनट के लिए मसाज दूध में हाथ डिप कर करके लेते रहना और मसाज करते रहना, इस तरीके से करना है। अब दूसरे स्टेप में आपने करना क्या है, क्योंकि दूध हमारा मेन इंग्रेडिएंट है, दूध तो हमने यूज़ करना ही है और दूध ही यूज़ कर रहे हैं तो इसको वॉश करने की ज़रूरत नहीं है, चाहे तो आप कर भी सकते हैं वरना रहने दे सकते हैं, इसके ऊपर ही आप लगा सकते हैं। आपको दूसरी स्टेप में लेना क्या है, आपको लेना है गेहूँ का आटा। सारे घरों में बिल्कुल गारंटी के साथ मिल जाएगा गेहूं का आटा। और गेहूं के आटे में आपने क्या डालना है, आपको वही लेना है कच्चा दूध। गेहूं के आटे में उतना दूध डाल लीजिए जितना आपका ठीक पेस्ट बन जाए, ना ज़्यादा गाढ़ा बने ना ज़्यादा पतला बने।
थोड़ा सा गाढ़ा मेरे को लग रहा है तो मैं इसलिए हल्का सा दूध और इसमें डाल लूँगी। और ये जो पेस्ट बन के तैयार हुआ है, ये आपके फेस पे स्क्रब का भी काम करेगा, फेस पैक का भी काम करेगा, आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से निखारने वाला है। अब आपको हाथों से इस तरह से लेना है और आपके फेस पे इसको इस तरह से लगाना स्टार्ट करना है, ओके। और अच्छे से मोटी मोटी लेयर में लगा के फिर आपने करना है मसाज, वो भी मैं आपको बता दूंगी कैसे। और ये आपकी सारी की सारी डेड स्किन को निकाल देगा फेस की, और आपके चेहरे के ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स को भी रिमूव करेगा, आपकी स्किन की टैनिंग को भी रिमूव करेगा। अगर फेस पे काले दाग धब्बे पड़ने लगे हैं तो उसको भी ख़त्म करेगा, आपके चेहरे के सांवलेपन को मिटाएगा। बहुत ही बेहतरीन आपकी स्किन के लिए रहने वाला है। और जब मेरी नई नई शादी हुई थी ना, तो जब मेरे को ससुराल आना होता था तो जैसे ही लड़कियां तैयारी करती हैं आने की तो पार्लर की तरफ भागती है, फेशियल कराती हैं। मैं ये वाली रेमेडी यूज़ करती थी आने से पहले और स्किन बिल्कुल साफ़ हो जाती थी। सारा जो मार्केट में घूम घूम के जितना भी मिट्टी चेहरे पे चढ़ाई होती है ना, सारी इससे निकल जाती थी, डेड स्किन सारी की सारी। तो ये मैं बहुत यूज़ करती हूँ, ठीक है। अच्छे से अब आपने करना है मसाज इससे, ताकि आपकी सारी डेड स्किन निकल सके, सारा मैल निकल सके। और आपको ये मसाज कब तक करनी है, इसको भी आप कम से कम 10 मिनट के लिए तो कर ही लेना। और स्टार्टिंग में जब आप कर रहे हैं ना पहली बार, तो कम से कम स्टार्टिंग में 15 मिनट दूध से और 10 मिनट ये जो मैंने पैक बताया इससे मसाज करें, सारा मैल आपके फेस का निकल जाएगा। हफ्ते में 3 बार यूज़ कर लेना ये रेमेडी, या फिर 2 बार कर लेना। और अगर बहुत ज़्यादा ही बिजी हो, वर्किंग हो, तो एक बार तो कर ही लेना, आपके चेहरे पर चार चांद लग जाएंगे। और अगर जिनको गेहूँ का आटा सूट नहीं करता है वो यहाँ पे बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर भी ले सकते हैं, लेकिन दूध सॉरी <laughs> गेहूं का आटा आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, बहुत ही अच्छे से आपकी स्किन को साफ़ करेगा। तो अच्छे से हमने इस तरह से कर लेना है मसाज, क्योंकि मैं जो है डेली वीडियोस बनाती हूँ, डेली कोई ना कोई फेस पैक लगाती रहती हूँ, तो मेरी स्किन इतनी ज़्यादा ख़राब नहीं है। थोड़ी बहुत जो है गंदी होती है, दिन भर का धूल मैल जमता है, वो फेस पैक लगाती हूँ तो साफ़ हो जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कर लेना है अच्छे से मसाज। और अब आपको 5-10 मिनट के लिए इसको अपने फेस पे ऐसे ही छोड़ देना है। मैक्सिमम 10 मिनट बहुत रहेगा, फिर ये आधा सूखा आधा गीला रहेगा, हल्का हल्का मसाज करके वापस से 2 मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं। फिर आपको नॉर्मल पानी से वॉश करना है। साबुन फेस वॉश का इस दफ़ा हमने यूज़ नहीं करना है, बता दिया था स्टार्टिंग में कर लेना जब रेमेडी स्टार्ट करें, उससे पहले, बाद में ज़रूरत नहीं है। ऑलरेडी आपकी स्किन अच्छे से क्लीन हो जाएगी। तो मैं इसको जो है 10 मिनट अपने चेहरे पर रख के वॉश करके फिर आपको बताती हूँ अगला स्टेप आपने लगाना क्या है। तो फेस मेरा एकदम क्लीन हो चुका है, चेहरे पे मैंने पैक 10 मिनट रख के चेहरा धो लिया है। अब जो है आपके सामने ही टॉवल से क्लीन कर लूँगी, मतलब पोंछ लूँगी। और उसके बाद तीसरी चीज़ आपको लगानी क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। और फेस का सारा मैल गंदगी एकदम निकल गई है, फेस हो गया है नीट क्लीन। तो आपको भी सेम इसी तरीके से अपने चेहरे पे ये घरेलू नुस्खा अप्लाई कर लेना है अपनी स्किन को निखारने के लिए। कैसे फेस एकदम साफ हो गया आप खुद बताइए। पार्लर वाले फेशियल से तो कहीं अच्छा निखार आपको घर पे ही इस घरेलू नुस्खे से मिल जाएगा। तो अब आपने लगाना क्या है, देखिए कोई भी आप फेस पैक यूज़ करें उसके बाद से स्किन ड्राई हो जाती है, हमेशा बताती हूँ ताकि आप गलती ना करें। आपको कोई मॉइस्चराइज़र या फिर एलोवेरा जेल अपने फेस पे लगा लेना है। थोड़ा सा मैं यहाँ पे एलोवेरा जेल लूँगी और अपने फेस पे एज अ थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र लगा लूँगी, और या फिर आपको कोई फेवरेट मॉइस्चराइज़र है तो आप उसको भी लगा सकते हैं। एलोवेरा जेल आपके wrinkles ख़त्म करता है, स्किन को टाइट बनाता है, स्किन को खूबसूरत बनाता है, pimples को ख़त्म करता है। तो आपको इस तरीके से ये सेम जो है फेस पैक अप्लाई कर लेना है और अपने स्किन को घर पे ही बहुत अच्छे से निखार लेना है। फेस एकदम से बिल्कुल क्लीन ब्राइट हो गया, आप देख सकते हैं। तो अगर आपको मेरा ये नुस्खा अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, और जिनको भी इसकी ज़रूरत है, जिनकी स्किन सर्दियों में बहुत ख़राब डेड स्किन हो जाती है, जैसे ये मौसम बदलता है रूखी रूखी स्किन बेजान होने लगती है, उनको ये नुस्खा शेयर कर देना, उनके चेहरे पे गजब की चमक आएगी। चाहे हाउस वाइफ है चाहे वर्किंग वुमन है, टाइम निकाल के अप्लाई ज़रूर करना, बहुत बेहतरीन आपको इसके रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपको बहुत पसंद आया होगा। और अगर आपको व्लॉग्स देखना पसंद है तो मेरा व्लॉग चैनल भी है Jyoti Mahalwal व्लॉग्स, उसको सब्सक्राइब कर ले। इंस्टाग्राम आईडी है Jyoti Mahalwal वन, वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। बताना ज़रूर वीडियो कैसा लगा। Bye bye.